अस्सलाम वालेकुम तो दोस्तों, आज इस वीडियो में आपके लिए लेके आई हूँ open shirt and gown style के कुछ आइडियाज़। और अगर इस gown की बात करें तो इस gown में बहुत ही खूबसूरत इन्होंने लेस का यूज़ किया है और कट का यूज़ किया है। ये कट आप लॉन्ग एंड शॉर्ट दोनों अपनी मर्ज़ी का रख सकते हैं। और अगर इस ब्लैक gown की बात करें तो ये बहुत ही खूबसूरत gown को रेडी किया गया है। आप इसको कॉपी करें और ये gown आप जीन्स के ऊपर भी वेयर कर सकते हैं। और और अगर इस gown की बात करें तो इस gown की स्लीव्स जो हैं वो ड्रॉप स्लीव्स हैं और चुनट के साथ बाजू को रेडी किया गया है और फ्रंट पे कफ का यूज़ किया गया है। और इस तरीके से आप फ्रंट पे टू पॉकेट्स का यूज़ करके gown को बहुत ही खूबसूरत बना सकते हैं। इसी तरीके से इस gown पे फ्रंट पे छोटी सी फ्रिल का यूज़ किया गया है और टू पॉकेट्स का यूज़ किया गया है और स्लीव्स में भी चुनट्स का यूज़ किया गया है और लॉन्ग gown बहुत ही खूबसूरत तरीके से रेडी किया गया है। इसके साथ आप जीन्स और शॉर्ट इनर पहन सकते हैं, बहुत ही खूबसूरत लगेगा। और अगर इस gown की बात करें तो साइड से ओपन और बैगी स्टाइल में ये gown रेडी किया गया है, बहुत ही खूबसूरत ये भी लगेगा और ये बहुत ज़्यादा Trending gown है। अगर इस gown की बात करें तो ये भी ड्रॉप शोल्डर के साथ, डबल कफ के साथ और कॉलर के साथ और टू पॉकेट्स का रेडी किया गया, जो कि बहुत ही खूबसूरत कलर भी बहुत अच्छा लग रहा है। और अभी तक जिसने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया वो सब्सक्राइब कर ले ताकि नेक्स्ट वीडियो आप तक बआसानी पहुंच सके। और वीडियो को लाइक करना मत भूलेगा और शेयर करना भी मत भूलेगा। मैं आप लोगों के लिए खूबसूरत खूबसूरत चुन चुन के डिज़ाइन निकाल के वीडियो बनाऊंगी, तो वीडियो को लाइक करना तो बनता है ना। तो अब इस gown की बात करते चले कि ये gown कितना खूबसूरत है, लेकिन शॉर्ट है और ऊपर शॉकिंग पिंक कलर की पट्टी को यूज़ करके टसल्स का यूज़ किया गया, बहुत ही खूबसूरत तरीके से रेडी किया गया था। और इस तरीके से इस gown के स्लीव्स में बहुत ही प्यारी इन्होंने थ्री प्लेट्स डाली हैं जो कि बहुत ही खूबसूरत लुक दे रही है। इस इस टाइप का gown भी आप बना सकते हैं, जीन्स के ऊपर पहन सकते हैं, कैपरी पे पहन सकते हैं। और इसके अलावा सिंपल से सिंपल कपड़े को खूबसूरत बनाने के लिए हमें डिज़ाइन करना पड़ता है, लेसेस का यूज़ करना पड़ता है, टसल्स का यूज़ करना पड़ता है, पर्ल्स का यूज़ करना पड़ता है। लेकिन आप देख सकते हैं जितने ड्रेसेस मैंने अभी तक आपसे शेयर किए हैं इसमें कोई लेसेस का यूज़ नहीं है, पर्ल्स का यूज़ नहीं है। इसी तरीके से आप भी Lais k bagair, पर्ल्स के बगैर ड्रेस को रेडी कर सकते हैं, चुनट्स डाल के, प्लेट्स डाल के या कुछ बटन का यूज़ करके। बहुत ही कम लेसेस का इसमें यूज़ किया गया है। खूबसूरत सा आप सिंपल सा कपड़ा लें जिस पे आप gown रेडी करें और इनर भी बिल्कुल सिंपल बनाएं और बहुत ही प्यारा और एलिजेंट ड्रेस आपका रेडी होगा। बैगी स्टाइल के gown का तो बहुत ही ज़्यादा ट्रेंड है, आप इसको देख सकते हैं। ये भी gown ही बना हुआ है, मैक्सी टाइप बनी हुई है, या आप इसको gown कह सकते हैं या ओपन लॉन्ग शर्ट कह सकते हैं। फ्रंट पे बटन का यूज़ है और नीचे कट है, बहुत ही खूबसूरत लुक आ रही है। अब इसमें देख सकते हैं इनर बहुत ज़्यादा जो टॉप शॉर्ट है और नीचे ट्राउज़र है या प्लाजो है और ऊपर gown में जो है लॉन्ग शर्ट बहुत ही प्यारी रेडी की गई है।
इस तरीके से आप जीन्स का भी यूज़ कर सकते हैं, शर्ट का नीचे यूज़ कर सकते हैं और ऊपर लॉन्ग gown या शॉर्ट gown का इस्तेमाल करें तो बहुत ही खूबसूरत आपकी लुक आएगी। आप ये पार्टी वेयर भी यूज़ कर सकते हैं, Casual भी ड्रेस बना सकते हैं या किसी walima बारात के लिए भी आप हैवी ड्रेस इस टाइप का रेडी कर सकते हैं। तो आप मुझे कमेंट में लाजमी बताइएगा कि आपको किस टाइप के ड्रेस पसंद है ताकि मैं उस टाइप की वीडियो आप लोगों के लिए बना सकूं। और वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा, अभी तक जिसने लाइक नहीं किया और channel को सब्सक्राइब कर ले। बार बार मैं आपको रिमाइंड करवा रही हूँ ताकि नेक्स्ट वीडियो आप तक बआसानी पहुँच सके। इस तरीके से अगर इस gown की बात की जाए तो उन्होंने फ्रंट साइड से राउंड कटिंग करके बहुत ही खूबसूरत और एलिगेंट gown को रेडी किया है। और इस तरीके से रॉयल ब्लू gown में बहुत ही खूबसूरत उन्होंने चुनट्स डाल के और साथ पट्टी का यूज़ किया। बहुत ही खूबसूरत इस तरीके से आप gown रेडी कर सकते हैं। शायद अभी तक ऐसा gown पहला आया है जिसके फ्रंट पे इस टाइप की चुनट्स हैं, तो आप इसको कॉपी ज़रूर कीजिएगा और बहुत ही प्यारा रेडी होगा। अगर इस gown की बात करें तो इसमें कलर कंट्रास्ट बहुत ही खूबसूरत है, shocking pink and off white. इसमें आप देख सकते हैं कि मिड में जो है प्रिंटेड और ऊपर लेसिस का यूज़ है, नीचे फ्रिल का यूज़ है। और साथ इस gown की बात करें मैं इसमें थ्री से फोर शेडेड के साथ gown को रेडी किया गया है और ऊपर आप कोई भी लटकन लेस लगा सकते हैं या पर्ल्स को यूज़ कर सकते हैं। बहुत ही खूबसूरत Casual या पार्टी वेयर आप इस टाइप का ड्रेस रेडी कर सकते हैं। तो आप भी मुझे कमेंट में बताइएगा कि आपको gown कौन सा सबसे ज़्यादा पसंद आया, क्योंकि मैंने काफ़ी ज़्यादा आइडियाज़ आपको इस वीडियो में दे दिए हैं। अगर इस gown की बात करें तो लाइट ग्रे के साथ प्रिंटेड कपड़े का ऐड करके नीचे फ्रिल का यूज़ करके बहुत ही खूबसूरत और स्लीव्स में चुनट का यूज़ करके बहुत ही खूबसूरत इस gown को रेडी किया गया है। और इस टाइप का gown मैं बनाने वाली हूँ, फ्रंट पे कॉलर का यूज़ बहुत ही खूबसूरत किया गया है। और अगर इस gown की बात करें तो ये तो बहुत ही डिफरेंट है, फ्रंट से शॉर्ट, बैक से लॉन्ग और नीचे लॉन्ग शर्ट और फ्रंट पे रेड लेसिस का यूज़ और टसल्स का यूज़ बहुत ही खूबसूरत और जो स्लीव्स पे डोरी का यूज़ बहुत ही प्यारा ये gown है, ज़रूर ट्राई कीजिएगा। और अगर इस शॉर्ट से शर्ट की बात की जाए तो ये इसको gown तो मैं नहीं कह सकती, लेकिन शॉर्ट ओपन शर्ट है तो इस टाइप की आप स्लीव्स और फ्रंट पे बारीक फ्रील के साथ यूज़ करके लॉन्ग gown बना सकते हैं। और अगर इस फ्रॉक की बात की जाए तो ये नीचे से आप ओपन रख के इस टाइप का भी gown बना सकते हैं, फ्रिल्स का यूज़ करके बहुत ही खूबसूरत gown रेडी होगा। क्योंकि मैं आपको न्यू न्यू आइडियाज़ देने के लिए फ्रॉक ऐड करके आइडिया दे रही हूँ कि आप gown बना सकते हैं। और इस gown की बात करें तो उन्होंने टॉप तक प्रिंटेड शॉकिंग पिंक का बहुत खूबसूरत और लेसेस का यूज़ करके नीचे सिंपल शॉकिंग पिंक का यूज़ करके बहुत ही खूबसूरत gown रेडी किया है। स्लीव्स में बारीक सी चुनट और फ्रिल का यूज़ किया गया है और ड्रॉप शोल्डर के साथ बहुत ही प्यारा है। आप इसको कॉपी ज़रूर कीजिएगा। जैसे कि आपको मैं पहले बता चुकी हूँ कि शॉर्ट शर्ट को आप लॉन्ग gown में किस तरीके से बना सकते हैं, स्लीव्स को कॉपी कर सकते हैं, घेरे को कॉपी कर सकते हैं। बहुत ही खूबसूरत इस तरीके से आपका gown रेडी हो जाएगा। और अगर इस gown की बात की जाए तो ये gown भी बहुत प्यारा है। फ्रंट पे जो है एम्ब्रॉयडरी है और नीचे ब्लैक gown को लॉन्ग में उन्होंने बनाया है और स्लीव्स के सामने भी जो कफ है वो भी प्रिंटेड के साथ यूज़ किया गया, नीचे फ्रिल है। बहुत ही प्यारे gown है। वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा। आज के लिए मैं आपके लिए जो dezain लाई हूँ तो कमेंट ज़रूर कीजिएगा अगर पसंद आए हो।
और चैनल को सब्सक्राइब कर ले ताकि नेक्स्ट वीडियो आप तक बआसानी पहुंच सके। अपना ख्याल रखें, दुआओं में याद रखें। अल्लाह हाफिज़, बाय बाय, टेक केयर।